हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो देखो इस वीडियो दे विच्चा पा गल करांगे बीए स्मेस्टर थर्ड बीए स्मेस्टर थर्ड दा जेड़ा अपना लास्ट ऐसे है यूनिवर्सल डिक्लियरेशन ऑफ हुमन राइट्स अपना प्रॉपर जिमेस्टर मैं तो अनू कराना होना समरी अपना एस ऐसे नहीं कीती क्योंकि एस दे विच्च कुछ खास नहींगा सिर्फ एसे वीडियो दे विच्च मैं तो अनू दो चार लेना दे विच्च पहला एस दस्दे मागा के एस ऐसे दे विच्च की चीजी दसी की है उस्तो बाद आपा सिर्फ एक ही क्वेश्चन करांगे लॉंग क्वेश्चन अजिड़ा पास इक करांगे एस ऐसे दा कोमन जो भी तो नू आजावे तुसी सर्फ एक ही कोमन अजिड़ा अंसर लिखना है सब तो देखो एस ऐसे दे विच्च दस्या की गया है एस ऐसे दे विच्च सिर्फ हीमन राइट्स सिर्फ इनना वारे ही गल किती की है के समय समय ते किस तरह जड़े हीमन राइट्स ने उनना दे उलंगना किती गी सरकारां बल्लों के लोकानू जड़े उनना दे राइट्स ने उ पर उन्ना दा किन्नक असर होया किन्नक नहीं वह आप एस क्वेशन देविचे जानांगे कोश्या ता बहुत हुँ या पर फेर भी जिनना होना चाहिंदा सी अधिकार जिनने मतलब मुख्रूप देविचे मिलने जहीं देशी ओने नहीं मिले सो एही चीजी है जिए एस ऐसे ले विचे दसी गी है तो देखो क्वेशन स्टार्ट कर दियां अंसर देखो स्टार्ट कर दियां इट इस ट्रूप देट हुमन राइट्स आर इंपॉर्टेंट एवन टुडे एह कहने बिलुकुल सचाही है के अज़िदे समय दे विचे एड राइट्स ने अदिकार ने मनुखी अदिकार ओ बहुत ही जरूरी ने मतलब उननों अदिकार प्रॉपर तरीक के देनार नहीं मिल रहे चाइल्ड लेवर इस वाइडली कोमन एंड यंग मैन लीड अलाइफ ऑफ स्लेवरी चाइल्ड लेवर मतलब बच्चे तो यड़ी मजदूरी है ओहो बहुत उच्चे पद्दर ते करवाई यंदी है अ तेड़े यंग मैन ने गबरू ने उनना ले यड़ी जिंदगी है ओ एक स्लेवरी मतलब एक मजदूरा बर्गी है जा गुलामा बर्गी कहलो एहो जही हुंदी जान दिया है तो अगे देखो मागना कार्टा 1215 ए ओ बिल ने मतलब जेड़े ओ नाम ने है जर्धी ऐह स्मेश अंमे समय तेडे बिल ने वहा पेश कीते गए मतलब एक फ्यूमंण राइट्स देप्ख दे बिच न बिच आ इंना बिच ए बिल ने बिल ओफ राइट्स 1609 में वर्द अटेंप्ट्स मेड इन इंग्लेंड तू राइट डाउन हिुमन राइट्स इन फॉर्म ओफ डॉकोमेंट्स इंग्लेंड दे विची डे ए बिल ने इस हारे जिनन दापन नाम देखो गिनाया ए पेश कीते गई ती का दे लही हुमन सने डे उननों पेश कीता गया सी अग्ये देखो द फ्रेंच डिक्लेरेशन ओफ द राइट्स ओफ मैन 1709 में एंड द अमेरिकन बिल ओफ राइट्स 1709 में वर्द नेक्स्ट अटेंप्ट्स सो देखो ए अगली कोशिश थी सब तो पहली कोशिश की सी जिडे ए सारे बिल ने और ओस्तों बाद ओस्तों बाद किया है 1709 में दे विच भी द फ्रेंच डिक्लेरेशन ओफ द राइट्स ओफ मैन ए बिल पेश कीता गया अते द अमेरिकन बिल ओफ राइट्स 1709 में ए भी मतलब ओस्तों बाद दूसरी कोश चैड़ी हो किती गई हुमन राइट्स दे प्रोटेक्शन ओफ मिनियॉर्टी इन अफ फ्यू कंट्रीज जडी यहे समें लीग आफ नेशन अंवर्ड वार्त ओंट व्र्ल वार्त ओ तॉब भार तो बाद यह नहीं भी मकिन अपंत को शिए यह पर जिमा लेए दिक अटे extremely protection दा का दी protection दा minority minority हुंन दी है कत गिंतियां दे लिली मतलब कत गिंतियां दी protection दे लिली इसने अपना जिंमा ले आ सी गा league of nation Neff the second world war witnessed a large abuse of human life and dignity ते कैने जिड़ा दूसरा विश्वजद होया सी उस विश्वजद दे विच जिड़ी इंसानियत है मतलब human life है ते उस दे dignity है मान मर्याद है उस दा बड़ा जिड़ा अपमान होया सी मतलब लोकान दे राइट से बगारा कुछ नहीं देखे गए सी वर्ड वार सेकन जो दो होया सी गा सिर्फ लोकानों कुछ रहा ही गया सी गा थाज इट इज़ सॉरी थाज इट विकेम प्रूवड ता एए किया इह साबित हो गया सी या थाज इट विकेम प्रूवड दैट इंटरनेशनल इंस्ट्रूमेंट्स वर नीडर टू प्रोटेक्ट हुमन राइट्स ता इस तरह की लोड पाई सी के नेशनल वेश दे उतते हुमन राइट्स ने उनना दी सुरुख्या नहीं किती जा सकती ता इसलिए इंटरनेशनल पदर ते जुरूरत पई सी के हुमन राइट्स ने यडरे उनना नो सेफ कीता जावे इंटरनेशनल पदर ते सारे देश मिलके इन दिस वे दा चार्टर ओफ युनाइटेड स्टेट्स वार वाज स्टेबलिश्ट ता इस तरीके दे नाड इस तरह जेड़ा युनाइटेड स्टेट्स है युनाइटेड स्टेट्स ने एक चार्टा जेड़ा ओहो स्टेबलिश्ट कीता सी गा बनाया सी गा ओन 10 दिसंबर 10 दिसंबर नो 1948 दे जनरल असेंबली अडॉप्टेड दे युनिवर्सल ओफ डिकलियरेशन ओफ हुमन राइट्स 10 दिसंबर 1948 जेड़ी जनरल असेंबली है ओसदे बिच की है जेड़े युनिवर्सल ओफ डिकलियरेशन हुमन राइट्स ने इनना नो मतलब पेश कीता गया जेड़े लोग काने राइट्स ने लोग काने अदकार ने उनना नो चलू किता जावे लगू किता जावे मतलब पूरी तरह हो अपने अदकार नेड़े हो बर्त सकना दा चार्टर स्टेट्स बैट दा एम आफ दा युनाइट्टेड नेशन इस तो प्रमोर्ट एन इंकरज रस्टेक्ट फ़र हीमन राइट्स एंड फॉर फण्डमेंटल फ्रीड़म पर ऑफ बिदावत अनि डिस्क्रिमिनेशन बिदाऊ ने डिस्क्रिमिनेशन डिस्क्रिमिनेशन हुंदै ताद देखो की हुए या, दा चार्टर स्टेट्स दाइट दा एम आफ दा युनाइटेड नेशन, युनाइटेड नेशन एड़ा उस दा की एम सी, is to पर्मोट एंड इंकरेज रिस्पेक्ट फार हुमन राइट्स, के जेड़े हुमन राइट्स ने उनना नो पर्मोट किता जावे ते उनना नो किया है, इंकरेज किता जावे उस दी रिस्पेक्ट नो, एंड फार फंडामेंटल फ्रीडम, अते जड़ी अजाद्धी युनादी, उस नो भी मुख रख्या गया, for all, without any discrimination, सारे आनले, मतलब एड़े हुमन राइट्स ने अजाद्धी है, सारे आनले मतलब एड़े लागू किती जावे, उस दातिया रख्या जावे, without any discrimination, बिना किसे पखपातू, एनी है कि उच्छे कई लोग का नो मिल गया, कई या नो नो नहीं, मतलब एड़े राइट्स हैगे ने, ता सारे आनले, एकूल, जेड़े ने हो, उननो लागू किता जावे, अधिकार ही नहीं, observance of human rights and to increase operation to achieve this aim, अते एस दे लही की जड़े अपनाया गया, increase operation to achieve this aim, एस aim नो अचीव करन दे लही, एस एम नो अचीव करन दे लही, एस एम नो अचीव करन दे लही, एड़े human rights ने उननो लागू किता जावे, उस दे लही की किता increase operation, एतनी आ रख्या गया कि यह ओप्रेशन है मतलों के हुमन राइट्स ने यह उन्हों लगू किता जाना है पूरे तौर तरीक कें दे नाड एदे विच मतलों कोई भी पकपात ना होबे उस दा पूरा त्यान दिता गया एस ओप्रेशन ओप्रेशन नों इंक्रीज किता गया बदा आया गया बट दचार्ट डजनोट एक्सप्रेस प्रॉपरली अबाउट दा हुमन राइट्स पर प्रॉबलम एस ही जड़ा ही चार्ट बनाया गया थी गल्ल हो गया कि चार्ट त्यार किता गया थी युनाइटड नेशन द्वारा यह पर पड़े है ओहो कारे वास्ते के प्रमोट कि जावे हुमन राइट्स नों के हुमन राइट्स तर त्यान रखे जावे बिना किसे पक पातूं पर प्रॉबलम एस ही जड़ा एचार्ट है यह प्रॉपरली एक्सप्रेस नहीं करदा सी मतलब एदे विच जड़े हुमन राइट्स ने सारे उनना नों पूरी तरह एक्सप प्रेस नहीं किती गई सी एस चार्ट दे विच पित ऑढसो ड़ नोट मैंशन मतलो एक चीज़ हो भी यहीं चीज़ प्राइब पूर आइडि नहीं लिखे गई सी तड़ अल्स वही पूरी तरह नहीं लिखे गया सी के जेडे भी अपर हुमन राइट ने यहीं अतला लगू क करंदी गल कर रहे हां ओहो जिनने भी मेंबर स्टेट्स ने सारे ही स्टेट्स दे विच्च लागू किते जानगे ए चीज़ भी यडियो दे विच्च चंगीत रांद लिखती रूप दे विच्च यडियो हो नहीं मैंशन किती गई सी कि फार एन इंडिवीजुल इट इस वेरी डिफिकल्ट तु सेफगार्ड हिज लिए रख्या करना क्योंकि ओस जड़ा ही चार्ट कह रहे हैं पां ओदे विच्च एहे प्रॉपर कुछ भी यह लिखी नहीं गया सीगा कि ओह जड़े उननारे अधिकार ने पूरे सेफ रहन ग सिर्फ हो न्यूजबेपर देविच ही लिखे जा सकथा सीगा दाल लैंथी एंड क्यूंबर्सम क्यूंबर्सम दाय आउकवड ऑकड भी कह सका देंजा अब मतलब बुरा जा बदिया नहीं दालेंटी एंड ऑकवर्ड जुडिसियल कानूनी जुडिसियल प्रसेस मतलब डाज नॉट डू मच टू प्रवाइड लीफ मतलव लीफ दलाउन दे लिए है काफी नहीं सी क्योंकि जड़े हुमन राइट्स ने प्रॉपर उन्ना दा कोई समाधान नहीं होया सी गा जिस तरह पर पड़े है इट इस फार्द गवर्नमेंट टू प्रोटेक्ट एन अगली वीडियो लेके ओदों तक देव इजाजत थेंक्यू सो मच